नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पुरुष में निसंतानता को जानने के लिए कौन-कौन से टेस्ट किए जाते हैं। पुरुषों में Infertility को डिटेक्ट करने के लिए जो सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्ट होता है वो होता है semen analysis, यानी उसके वीर्य की जांच। अगर सीमेन की एनालिसिस उसकी नॉर्मल आती है, मतलब स्पर्म का काउंट, मोटिलिटी, मॉर्फोलॉजी सब कुछ अच्छा है, तो जनरली आगे किसी भी तरह का कोई टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर सीमेन का कोई भी पैरामीटर एबनॉर्मल आता है तो उसका पता लगाने के लिए कुछ एडिशनल टेस्ट आपके हो सकते हैं। सबसे पहला टेस्ट उसमें होता है स्क्रोटल या ट्रांसरेक्टल अल्ट्रासाउंड, जिससे हम पूरे मेल के जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है उसको एनालाइज करते हैं। जो टेस्टिस का साइज़ है वो कैसा है, कोई हाइड्रोसील, वेरिकोसील जैसी कंडीशन तो नहीं है, जो स्पर्म जिस डक्ट के माध्यम से सीमेन बाहर आता है वो ब्लॉक तो नहीं है, तो ये कंडीशन पता लगाते हैं। सेकेंडली, कुछ उसके मेल्स के कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं, जैसे कि hormonal test, serum FSH, testosterone, estrogen level test, ये कराए जाते हैं क्योंकि ये सब हार्मोन्स स्पर्म बनाने की प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। अ, उसके अलावा मेल्स का कभी-कभी थायराइड या शुगर टेस्ट भी कराते हैं। अगर जेनेटिक कॉज पता लगाना है, मेल्स में कोई जेनेटिक हिस्ट्री है या हम सस्पेक्ट कर रहे हैं कि कोई जेनेटिक कॉज हो सकता है, तो जेनेटिक टेस्टिंग जैसे कि karyotype, Y, Y chromosome microdeletion या M T F R gene mutation जैसे टेस्ट भी कराए जा सकते हैं। कभी-कभी हमें जब स्पर्म काउंट नील मिलता है तो हम एफ एन एस सी, मतलब कि अंदर से जो टेस्टिस होता है उससे अंदर टुकड़ा टुकड़ा निकाल के ये देखने की कोशिश करते हैं कि स्पर्म अंदर बन रहा है कि नहीं बन रहा। बहुत एडवांस कंडीशन में जब किसी की ऐसी हिस्ट्री होती है कि गर्भपात हो रहा है बार-बार या ivf या आईयूआई फेल हो रहा है, उस कंडीशन में एडवांस स्पर्म फंक्शन टेस्ट जैसे कि डीएनए फ्रेगमेंटेशन इंडेक्स या टनल टेस्ट भी कराया जा सकता है। जनरली 90% केस में इन टेस्ट द्वारा हम Infertility का कारण पता कर सकते हैं और सही समय पे इलाज स्टार्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।